इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे AVALON TECHNOLOGIES के बारे में, जिसने कि जस्ट अभी अपने क्वार्टर वन के नंबर्स को पब्लिश कर दिया है। तो चलिए देखते हैं कि आज की बीओडी में हमें क्या-क्या आउटकम देखने को मिला है। तो कंपनी ने पहली चीज़ जो आज के दिन कवर करी वो अपने स्टैंडलोन प्लस कंसोलिडेटेड डेटा की अनाउंसमेंट करी along with the limited review reports. इसके अलावा अनदर कोई भी अनाउंसमेंट नहीं हुई है। तो dividend, बोनस और स्प्लिट से रिलेटेड हमें कोई भी आउटकम आज के दिन देखने को नहीं मिला। तो चलिए देखते हैं AVALON के इस बार के जो कंसोलिडेटेड नंबर्स हैं वो कैसे रहे। तो डिटेल्स आपके सामने और सारे फिगर हमें मिलियंस में देखने को मिल रहे हैं, हम लोग डिस्कस करेंगे इन करोड़्स में। क्वार्टर वन की अर्निंग्स है फोर की, देन लास्ट ईयर का क्वार्टर वन का डेटा आपको थर्ड कॉलम में देखने को मिलेगा। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर लें, क्योंकि रिजल्ट पब्लिश होते ही पाँच से दस मिनट में आपको अपडेट इस चैनल के थ्रू मिल जाएगा। तो पहले बात करते हैं रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस की, जो कि 235 करोड़ से इस बार 199 पे आ गया, क्वार्टरली 216 से 199 पे। तो इस बार का रेवेन्यू हमें क्वार्टर प्लस ईयरली दोनों ही जगह डाउन देखने को मिल रहा है। मार्केट की एस्टिमेशन कुछ ज़्यादा थी, जो कि थी 226 करोड़ की, जो कि हमें मिस होती हुई देखने को मिल रही। तो रेवेन्यू भी कम है और मार्केट एस्टिमेट को भी बीट नहीं कर पाए नंबर्स। अदर इनकम आप ऐड करेंगे रेवेन्यू में तो आएगी टोटल इनकम, जो कि 240 से 203 पे आ गई ईयरली और 219 से 203 पे क्वार्टर ऑन क्वार्टर। तो टोटल इनकम भी आपको क्वार्टर प्लस ईयरली दोनों ही जगह डाउन देखने को मिलेगी। देन डिस्कस करते हैं एक्सपेंसेस, जो कि 229 से इस बार 205 पे आ गए और क्वार्टरली 209 से 205 पे, बट इस बार इनकम से ज़्यादा आपको कंपनी के एक्सपेंसेस देखने को मिलेंगे और खर्चे इस बार क्वार्टर प्लस ईयरली दोनों जगह कम है, जिस तरीके से इनकम डाउन है। देन डिस्कस करते हैं कंपनी को टोटल प्रॉफिट या लॉस फॉर द पीरियड कितना हुआ आफ्टर ऑल द एडजस्टमेंट। तो लास्ट ईयर क्वार्टर वन में कंपनी को सेवन करोड़ का प्रॉफिट था, इस बार टू करोड़ थ्री लाख के करीबन का लॉस हुआ। तो इस बार अगर आप देखेंगे तो ईयरली बेसिस में हमें लॉसेस देखने को मिल रहे हैं। और क्वार्टर फोर की बात करें तो सेवन करोड़ के करीबन के प्रॉफिट थे, इस बार कंपनी को टू करोड़ का लॉस हुआ। तो ओवरऑल इस बार के जो नंबर्स है कुछ खास नहीं है और मार्केट की जो एस्टिमेशन थी वो प्रॉफिट को लेके थी, जो कि सेवन करोड़ का था। तो मार्केट एस्टिमेट को पूरी तरीके से कंपनी ने मिस किया in terms of revenue and profit both. और इस बार के प्रॉफिट आपको दोनों ही जगह डाउन देखने को मिलेंगे। इस बार कंपनी को दो करोड़ के करीबन का लॉस हुआ है। सेम रिफ्लेक्शन देखने को मिलेगा ईपीएस में, 1.10 से नेगेटिव का 0.35 पे आ गया ईयरली और 1.08 से नेगेटिव का 0.35 पे क्वार्टर ऑन क्वार्टर। तो जिस तरीके से इस बार लॉसेज हुए तो कंपनी के ईपीएस में भी इस बार हमें लॉस देखने को मिल रहा है इस बार के as compare to the previous both quarters. तो ओवरऑल कुछ खास नंबर नहीं है, मार्केट एस्टिमेट को भी बीट नहीं कर पाए, तो मोस्ट प्रोबेबली एक नेगेटिव रिएक्शन होगा मार्केट का और शेयर प्राइस में गिरावट आ सकती है। तो आपके पास AVALON TECHNOLOGIES के कितने शेयर्स हैं कमेंट बॉक्स में बिल्कुल बताएं। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।